नमस्कार दोस्तों, jksuccesspoint के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं NCL भर्ती परीक्षा की तैयारी के लिए रीजनिंग के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। ये क्वेश्चंस हैं, ये NCL के एग्जाम्स में लगभग आए हुए क्वेश्चंस और जो पूर्णतः इसका जो एग्जाम पैटर्न है उसके आधार पर हमने ये क्वेश्चंस तैयार किए हैं। तो आज हम इन सब क्वेश्चंस को पढ़ने वाले हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो आज के वीडियो को शुरू करते हैं। तो डियर फ्रेंड्स, आज का हमारा इसमें पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित को एक सार्थक अनुक्रम में व्यवस्थित करने के लिए सही उत्तर का चयन करें। ये जो क्वेश्चंस दिया गया है इसमें पांच पॉइंट दिए गए हैं, उनमें बताना है कि सही सार्थक क्रम है वो क्या होगा। पहले पुलिस आएगी, दंड आएगा, अपराध या फिर न्यायमूर्ति या फिर फैसला। तो इसको सही सार्थक क्रम में हमें व्यवस्थित करना है। तो इसका सार्थक क्रम है वो सही क्या हो जाएगा? तो सबसे पहले क्या हो जाएगा? सबसे पहले हो जाएगा कोई अपराध। क्या हो जाएगा? अपराध। मान लो सबसे पहले कोई किसी व्यक्ति ने क्या किया, अपराध, तो ऑप्शन नंबर तीन है वो सबसे पहले हो जाएगा। उसके बाद क्या हो जाएगा? उसके बाद अपराध करने के बाद उसको क्या, कौन पकड़ेगी? पुलिस पकड़ के ले जाएगी, तो फिर आ जाएगी पुलिस। उसके बाद क्या हो जाएगा? उसके बाद उसको न्यायमूर्ति के पास ले जाएंगे, तो न्यायमूर्ति हो जाएगा। उसके बाद न्यायमूर्ति के पास ले जाने के बाद न्यायमूर्ति क्या होगा, या फिर जस्टिस है वो क्या करेगा, अपना फैसला सुनाएगा, डिसीजन सुनाएगा। तो इसके बाद क्या हो जाएगा? फैसला हो जाएगा। उसके बाद क्या होगा? उसके बाद उसको क्या दिया जाएगा? दंड या फिर पनिशमेंट दी जाएगी। तो ये जो सार्थक क्रम है ये इसका सही सार्थक क्रम बनेगा, तीन एक चार पाँच दो। तो ये कौन से ऑप्शन में है? ये तीन नंबर ऑप्शन में है, तीन एक चार पाँच दो। तो ऑप्शन नंबर सी है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित दी गई प्रश्न में लुप्त विकल्प का चयन करें। ये जो प्रश्न दिया गया है उनमें जो ये जो प्रश्नवाचक चिन्ह है, क्वेश्चन मार्क है, इसकी जगह पर कौन सा शब्द या फिर अक्षर आएगा ये हमें बताना है। तो ये क्या सीरीज बन रही है? ये दिया गया है सी, जी और के, और उसके बाद में क्या आ रहा है? एफ, जे और एन, ये आ रहा है। तो सी के बाद में कितने जोड़े सी में एफ आया, तो सी के बाद में डी ई एफ, मतलब इसमें थ्री ऐड किए, कितने ऐड करिए? प्लस थ्री ऐड किए, तब एफ बन गया। अब जी में भी हम प्लस थ्री ऐड करेंगे तो क्या बन जाएगा? जे बन जाएगा। इसी प्रकार के में भी प्लस थ्री ऐड करेंगे तो क्या बन जाएगा? एन बन जाएगा। तो इसी प्रकार हम एफ में थ्री ऐड करते हैं तो क्या बनता है? आई, फिर एम और फिर क्यू, ये बनता है। तो आई में हम सबसे पहले थ्री ऐड करेंगे। आई में हम जब थ्री ऐड करेंगे तो क्या बन जाएगा? आई में थ्री ऐड करेंगे तो क्या बनेगा?
ये देख लीजिए आप, I am Q ये दिया गया है, तो आई में थ्री ऐड कीजिए, तो आई में थ्री ऐड करने से क्या बनता है, एल बन जाएगा। उसके बाद में एम में थ्री ऐड करेंगे तो इसमें क्या बन जाएगा, पी बन जाएगा। और क्यू में थ्री ऐड करेंगे तो क्या बन जाएगा, टी बन जाएगा। तो एल पी टी ये इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। कौन से नंबर ऑप्शन में है, ये third number option C option में है, एल पी टी। तो इस प्रकार से हमें अंतर इसका डिफरेंस है वो देख लेना है कि कितने जोड़ने पर नेक्स्ट संख्या या वर्णमाला है वो प्राप्त हुई, तो उसी आधार पर हम इसमें आगे जोड़ते हैं या फिर घटाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नीचे दिए गए श्रेणी में अगला पद क्या होगा। ये जो श्रेणी दी गई है, जैसे क्या दिया गया है पाँच, ग्यारह, तेईस, आगे क्या दिया गया है सैंतालीस और पिचानवे, और आगे दिया गया है क्वेश्चन मार्क। तो एक क्वेश्चन मार्क है, इसकी जगह पर कौन सी संख्या आएगी ये हमें बताना है। तो पाँच के बाद में ग्यारह बन रहा है, तो कैसे बन रहा है ग्यारह, तो पाँच को हम जब दो से गुणा करते हैं, क्या करते हैं, दो से मल्टीप्लाई करते हैं, तो पाँच दूने दस, और साथ में क्या करते हैं एक ऐड करते हैं, तो क्या बन जाएगा ग्यारह। तो मल्टीप्लाई टू और प्लस में ऐड करते हैं वन, तो क्या बन गया ग्यारह। तो ग्यारह को हम दो से गुणा करते हैं तो क्या हो जाएगा ग्यारह दूने बाईस, और बाईस में जब एक ऐड करते हैं तो क्या हो जाएगा तेईस। इसी प्रकार तेईस में जब हम दो से मल्टीप्लाई करते हैं तो तेईस दूने छियालीस, और एक ऐड करते हैं तो क्या हो जाएगा सैंतालीस। इसी प्रकार सैंतालीस को दो से मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या हो जाएगा नाइन्टी फोर, नाइन्टी फोर में जब वन ऐड करते हैं तो नाइन्टी फाइव। इसी प्रकार नाइन्टी फाइव में को जब दो से मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा वन नाइन्टी, और उसमें एक ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा वन नाइन्टी वन। तो एक सौ इक्यानवे ऑप्शन नंबर डी है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक सौ इक्यानवे है वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ए बी की बहन है, बी सी की पुत्री है, ई डी का पिता है, डी ए का भाई है, ई का सी से क्या संबंध है। तो सबसे पहले क्या कहा गया है, ए बी की बहन है, ये क्या हो जाएगा ए और ये क्या हो जाएगा बी। तो ए है वो बी की क्या है, बहन है, तो मतलब ए क्या है बहन है, तो इसको नेगेटिव कर लेते हैं और ये क्या हो जाएगा बहन है आपस में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहेगा इसमें, बी सी की पुत्री है, बी है वो सी की क्या है पुत्री, तो ऊपर क्या लिख देते हैं हम सी, तो क्या हो जाएगा ये क्या है इसकी पुत्री है, मतलब सी इसका पिता भी हो सकता है और इसकी माता भी हो सकती है। नेक्स्ट है इसमें ई डी का पिता है, तो ना तो हमें ई का पता है अभी ना डी का पता है, इसको हम छोड़ देते हैं। आगे देखते हैं हम, डी है वो ए का भाई है, डी है वो ए का क्या है भाई, तो इधर हम डी लिख देते हैं, इसका भाई हो जाएगा डी।
ये भाई बहन है आपस में तीनों। नेक्स्ट है इसमें ई का सी से क्या संबंध है? ई का सी से क्या संबंध है? इससे पहले हम देखते हैं ई है वो डी का क्या है? पिता। ई है तो इधर लिख लेते हैं हम ई लिख देते हैं ई, ये हो जाएगा ई, वो क्या हो जाएगा? डी का पिता है। तो ये तो है उसका पिता और ये फिर क्या हो जाएगी? माता। ये आपस में क्या है? पति पत्नी है। तो ई ओ का सी से क्या संबंध है? ई सी का क्या है? पति है या, तो ऑप्शन नंबर सी हस्बैंड या फिर पति इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यदि किसी कूट भाषा में सिंगर को A I B C E D लिखा जाता है तो उसी भाषा में ginger G I N G E R को कैसे लिखा जाएगा? तो सबसे पहले क्या है, नाम क्या दिया गया है? Singer, S I N G E R ये दिया गया है। और इसको क्या लिखा गया है? ये लिखा गया है ए आई बी सी ई और डी, ये लिखा गया है। नेक्स्ट क्या पूछा है हमें? G I N G E R, G I N G E R ये हमें पूछा है, इसकी जगह क्या लिखे? तो हम देखते हैं इसमें जो जी को हटाकर बाकी जो संख्या है, वर्ड है वो सेम है, I N G E R, इसमें भी I N G E R. तो ये जो I N G E R के लिए जो कोड है ये सेम रह जाएगा, आगे का कोड है ये आई बी सी ई डी। और हमें जी का कोड और पता करना है, तो जी का कोड इसमें क्या दिया गया है? जी का कोड इसमें दिया गया है ई, तो जी का कोड हम ई लिख देते हैं। तो सबसे पहले ई लिख देते हैं और बाकी जो कोड है I N G E R के लिए वो सेम का सेम रख देते हैं। तो आई बी सी ई डी ये हो जाएगा। तो ई आई बी ई थोड़ा जी का कोड क्या हो जाएगा? जी का कोड हो जाएगा सी, सॉरी हमने ई बता दिया। जी का कोड क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। तो C I B C E D, C I B C E D ये कौन सी ऑप्शन में है? तो ये ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है, C I B C E D, option number B है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से एक अन्य से भिन्न है तो भिन्न विकल्प का चयन करें। ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, उनमें ये तीन तो एक प्रकार से सेम है और एक अलग है, तो वो अलग हमें छांटना है। विषम है वो कौन सा है? तो सूरज, ब्रह्मांड, चंद्रमा और तारा। तो इनमें विषम है वो कौन सा हो जाएगा? तो विषम हो जाएगा इसमें ब्रह्मांड। ब्रह्मांड है वो अलग है, बाकी तीनों क्या है? ये बाकी तीनों है, ये एक खगोलीय पिंड है और ब्रह्मांड है ये खुद में एक ब्रह्मांड आसमान में है। तो ये तीनों क्या है? खगोलीय पिंड। ये तो ये तीनों क्या है? समान है और ब्रह्मांड है ये अलग है। तो ऑप्शन नंबर बी है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न में भिन्न या विषम संख्या का चयन करें। ये जो क्वेश्चन दिया गया है उसमें हमें डिफरेंट संख्या है वो छांटनी है। तो सबसे पहले क्या दिया गया है, दो सौ सोलह, दो सौ सोलह है। फिर क्या है, तीन सौ तैंतालीस, तेरह सौ इकतीस, ये है सोलह सौ इकसठ और एक संख्या क्या है, इक्कीस सौ सतानवे और सत्ताईस सौ चौवालीस। ये संख्या दी गई, उनमें से डिफरेंट छांटना है। तो दो सौ सोलह, दो सौ सोलह से हमें याद आता है कि दो सौ सोलह क्या है, सिक्स की क्यूब होती है वो दो सौ सोलह होती है। तीन सौ तिरालीस क्या होती है, वो होती है सेवन की क्यूब। और क्या दिया गया आगे, तेरह सौ इकतीस। तो तेरह सौ इकतीस कितने की क्यूब होती है, ये होती है ग्यारह की क्यूब। सोलह सौ इकसठ, सोलह सौ इकसठ है वो किसी की क्यूब नहीं होती है, तो सोलह सौ इकसठ है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। बाकी इक्कीस सौ सत्तानवे है वो कितने की क्यूब होती है, वो होती है तेरह की क्यूब होती है इक्कीस सौ सत्तानवे। और सत्ताईस सौ चौवालीस है ये होती है चौदह की क्यूब। तो ऑप्शन नंबर बी है सोलह सौ इकसठ है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न समीकरण को किसी विशेष नियम के आधार पर हल किया गया है, उसी नियम के आधार पर रिक्त समीकरण को हल करें। ये तीन समीकरण दिए गए हैं, उनको हल किया गया है, जिसमें दो को और तीसरे को हमें हल बताना है। तो किस प्रकार से हल किया गया है, विशेष नियम लगाया गया है इसमें। तो इसमें संख्या दी गई है दो सौ सत्तावन ग्यारह प्लस दो, दो सौ सत्तावन गुणा ग्यारह प्लस दो। तो इसको हल करके क्या किया गया है, दो सौ ग्यारह सात सौ बावन, ये इसको हल किया गया है। तो कैसे हल किया गया है, तो हल इस प्रकार से किया गया। इसमें जो दो है, इस ये जो संख्या दी गई उसको उल्टी लिखी गई है, पहले दो लिख दिया, फिर एक एक, फिर सेवन फाइव टू, इसी प्रकार से उल्टे क्रम में इसको लिखा गया है। नेक्स्ट में इसमें एक सौ उनतीस गुणा चौदह प्लस बारह, तो इसको भी वापस से उल्टा लिखा गया है, पहले दो फिर एक चार फिर एक फिर नाइन टू वन, इस प्रकार से लिखा गया है। तो इसको भी हम उल्टा लिखते हैं तो क्या बन जाएगा, सबसे पहले नाइन आएगा, फिर वन, फिर सेवन, फिर थ्री, फिर टू वन। तो नौ सौ सत्रह तीन सौ इक्कीस, नौ सौ सत्रह तीन सौ इक्कीस, ऑप्शन नंबर सी है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक पुरुष की तस्वीर की ओर इशारा करते हुए एक औरत कहती है, वह मेरी माँ के पिता का इकलौता पुत्र है, वह औरत उस व्यक्ति से कैसे संबंधित है। तो इसमें क्या कहा गया कि एक औरत है, ये मतलब कोई पुरुष की तस्वीर है और ये कोई औरत है, तो ये औरत है इसकी तरफ इशारा करके क्या कहती है, क्या कहती है, वह मतलब ये तस्वीर है मेरी माँ, तो इसकी माँ क्या हो जाएगी, इसकी माँ हो जाएगी। सबसे पहले इसकी माँ लिख देते हैं, तो इसकी माँ वह मेरी माँ के पिता, तो इस औरत है इसके माँ का पिता क्या हो जाएगा, इसका इसका क्या हो जाएगा, नाना, क्या बन जाएगा, इसका नाना बन जाएगा।
इसमें क्या कहा गया है तो मेरी माँ के पिता का इकलौता पुत्र है, तो इसके नाना का पुत्र होगा, वो इसका क्या लगेगा, इसका क्या लगेगा, वो लगेगा इसका मामा। तो तस्वीर किसकी है, उसके मामा की है। तो आगे क्या कहेगा, वह औरत उस व्यक्ति से कैसे संबंधित है, ये मामा से ये लड़की किस प्रकार से संबंधित है, तो मामा क्या हो जाएगी, भांजी हो जाएगी। मामा की क्या हो जाएगी, ये भांजी हो जाएगी। तो भांजी है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए है भांजी, वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द या संख्या का चयन करें। ये चार ऑप्शन दिए गए उनमें से विषम है, एक संख्या वो अन्य तीन से अलग है, तो वो हमें छांटनी है। तो वो कौन सी हो जाएगी, तो वो हो जाएगी सिक्सटी थ्री, क्योंकि तिरसठ है ये क्या है, भाज्य संख्या है। क्या है, भाज्य संख्या है, इसमें तीन का क्या हो जाता है, भाग जाता है। और बाकी तियालीस, तिरपन और तिहत्तर, बाकी क्या है ये तीनों, ये अभाज्य संख्याएं हैं। तो तिरसठ है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन मार्क के स्थान पर आने वाले सही विकल्प का चयन करें। ये जो क्वेश्चन मार्क दिया गया है उसकी जगह पर राइट आंसर क्या आएगा ये हमें बताना है। तो क्या है इसमें, सबसे पहले एच एस, फिर अनुपात है के वी, तो एच एस का क्या बना है, के वी बना है समानुपात, फिर एल एम अनुपात और फिर ये क्वेश्चन मार्क। तो एच में हम कितने ऐड किए कि के बन गया, तो एच में हम जब थ्री ऐड करते हैं, कितने प्लस में थ्री ऐड करते हैं तो क्या बन जाएगा, के बन जाएगा। और एस में जब हम थ्री ऐड करते हैं तो क्या बन जाएगा, वी बन जाएगा। इसी प्रकार जब हम एल में थ्री ऐड करेंगे, कितने ऐड करेंगे, थ्री ऐड करेंगे, तो एल में थ्री ऐड करेंगे तो क्या बन जाएगा, ओ। और एम में थ्री ऐड करेंगे तो क्या बन जाएगा, पी बन जाएगा। तो ओ पी, ये जो क्वेश्चन मार्क दिया गया इसकी जगह पर क्या बनेगा, ओ पी। तो ऑप्शन नंबर डी है, ओ पी है, वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो डियर फ्रेंड्स, ये थे रीजनिंग के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स में शेयर जरूर करें। अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।